Hello students, welcome back to the yet another session. और आज की क्लास में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं हमारा मटेरियल का जो टॉपिक्स चल रहा था। बेसिकली पिछली क्लास में क्या हुआ, because of some reason recording जो है वो इनकम्प्लीट रह गई, मतलब बेसिकली हो गई थी रिकॉर्डिंग पर उसके अंदर कुछ इश्यूज आ गए, तो एक आधा ही पोर्शन रिकॉर्ड हो पाया। बट ठीक है, let it be भाई, जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत। नहीं यार, ये तो यहाँ सूट नहीं किया, ये वाला सूट करेगा। किस्मत की हवा कभी गरम कभी नरम, कभी गरम गरम कभी नरम नरम, यस ये सूट करेगा भैया यहाँ पर। ठीक है, चलो जो भी बात थी यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन हमको कंटिन्यू करनी थी बातें। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे सामने है, जिसमें हम लोग को क्वेश्चन बोल रहा है ईओक्यू कैलकुलेट करो और टोटल वेरिएबल कॉस्ट कैलकुलेट करो। तो जैसा कि मैं तुम लोगों को पिछली क्लास में कॉन्सेप्ट बताया था, total cost and total variable cost का कॉन्सेप्ट, जहां पर अगर आपसे क्वेश्चन टोटल कॉस्ट पूछता है, ठीक है, क्या पूछता है टोटल कॉस्ट, तो आपको cost of material plus ordering cost plus carrying cost तीनों लेना है। बट अगर सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट पूछा है तो ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट, बस ये दो चीज लेनी है। यहाँ, यहाँ पर मैंने आपको लिखाया था कि ये भिन्न भिन्न नाम से जाना जाता है, जैसे कि तुम्हारा एसोसिएटेड कॉस्ट हो गया, रिलेटेड कॉस्ट हो गया, तुम्हारा सिस्टम कॉस्ट हो गया, अलग अलग नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में हमसे टोटल वेरिएबल कॉस्ट पूछा है, मतलब ordering cost plus carrying cost. ठीक है, तो देखो एनुअल डिमांड 5000 यूनिट्स की है और यूनिट का, एक यूनिट का प्राइस बीस रुपए दिया हुआ है। ऑर्डर कॉस्ट सोलह रुपए है, मतलब पर order. Storage two percent, interest rate बारह परसेंट और एब्सोलेंस छह परसेंट। ये कुछ तो भी परसेंट में दिया हुआ है, क्या दिया है समझ में नहीं आ रहा अपने को। मैं बताता हूं तुमको बेटा, जब भी तुमको ये डेटा परसेंटेज में दिया हुआ है समझ जाना बेटा ये है तुम्हारा कैरिंग कॉस्ट का डेटा। देखो स्टोरेज तो कैरिंग कॉस्ट ही है, इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट मतलब बेटा कई बार हम लोग फाइनेंस करा के रखे रहते हैं, अपना जो परचेजेज है वो हम लोग लोन लेके किए रहते हैं, या फिर तुम इसको ऐसे भी इंटरप्रेट कर सकते हो कि जो आपने अमाउंट इस स्टॉक में फंसा दिया है, लेट से पांच लाख रुपए का स्टॉक आप खरीद लियो, वो पांच लाख रुपए अगर आप कहीं इन्वेस्ट कर देते तो वहां से आपको बारह परसेंट का इंटरेस्ट मिल जाता। तो ये आपका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, next best alternative which is foregone. ठीक है, तो इसको तुम ऐसे भी मान सकते हो या फिर ऐसे मान सकते हो कि फाइनेंस चार्जेस है, बारह परसेंट पांच लाख का लोन लेके रखा हो तो बारह परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ रहा है मेरे को इस स्टॉक को खरीदने के लिए जो लोन लेके रखा हूं, तो वो तुम मान सकते हो। और ऑब्सोलेंस का रेट, ऑब्सोलेंस का रेट मतलब भाई आउटडेटेड होते जा रहा है धीरे धीरे सिक्स परसेंट पर एनम के रेट से, तो ये तीनों तुम्हारा कैरिंग कॉस्ट पे आ जाएगा, कैरिंग कॉस्ट। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, बारह छह अठारह उन्नीस बीस, बीस परसेंट हो जाएगा। ठीक है, तो ईओक्यू निकालना है, ईओक्यू, ईओक्यू कैसे निकलेगा, two into annual requirement into ordering cost upon carrying cost per unit per annum, तो बीस परसेंट चार रुपए आ जाएगा, बीस रुपए का बीस परसेंट चार रुपए आ जाएगा। तो ये हो जाएगा बेटा दस हजार इंटू सोलह डिवाइडेड बाय चार का रूट दो सौ यूनिट्स।
तो ये तुम्हारा आ गया ई ओ क्यू। अब हमको निकालना है ordering cost plus carrying cost, ठीक है। तो वो हम कैसे निकाल सकते हैं, बहुत ईजी है। Total variable cost is equal to ordering cost plus carrying cost. Ordering cost कैसे निकलेगी, नंबर ऑफ ऑर्डर्स, तो 5000 एनुअल रिक्वायरमेंट है, एक ऑर्डर में 200 यूनिट मंगाऊंगा, number of order into ordering cost per order plus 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 average inventory into carrying cost per unit per annum. इसको हम करेंगे 5000 डिवाइडेड बाय 200 इंटू 16, तो ये आ रहा है बेटा 400, और ये हो जाएगा 100 इंटू चार चार सौ। ऑफकोर्स ई ओ क्यू लेवल पे ओ सी और सी सी सेम आता है, ये बात हमको पता है। तो ये देखो ये आ गया टोटल वेरिएबल कॉस्ट 800। ठीक है जी बच्चों, यस। तो इस प्रकार से ये वाला क्वेश्चन हम करेंगे सॉल्व। नोट डाउन कर लीजिए इसको। ठीक है जी बच्चों, यस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, demand for the cycle child cycle at Best Buy 500 units per month. ठीक है, तो 500 पर, पर मंथ है demand, per month, per month, okay. मेरे को एनुअल रिक्वायरमेंट चाहिए होती है, ध्यान में रखना। Best Buy incur a fixed order placement transportation और रिसीविंग कॉस्ट ऑफ 4000 रुपए पर ऑर्डर, तो ऑर्डरिंग कॉस्ट 4000 रुपए है। ईच साइकिल की कॉस्ट 500 रुपए और रिटेलर की होल्डिंग कॉस्ट है 20%। होल्डिंग कॉस्ट मतलब कैरिंग कॉस्ट 20% है। बोला इवेल्युएट करो number of computer that the store manager should order in each replacement. ये नंबर ऑफ कंप्यूटर नहीं होगा, नंबर ऑफ साइकिल्स होगा। ठीक है, तो ये भी ईओक्यू निकालने बोल रहा है, ईओक्यू। ये सब क्वेश्चन तुमको करना है, मैं बस शॉर्ट में बता दे रहा हूँ। टू इंटू एनुअल रिक्वायरमेंट, तो पाँच, पाँच सौ पर मंथ है, तो इंटू ट्वेल्व कर दो, तो हो जाएगा छह हजार एनुअल रिक्वायरमेंट, पाँच सौ पर मंथ है तो हमको तो एनुअल रिक्वायरमेंट चाहिए है, तो हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे, into ordering cost upon carrying cost. पाँच सौ रुपए पर यूनिट चार्जेस हैं और बीस परसेंट है कैरिंग कॉस्ट, तो ये आ जाएगा सौ रुपए। तब ये कितना हो जाएगा, छह हजार इंटू चालीस इंटू बीस रूट, ये आ रहा है two one nine zero. This is EOQ two one nine zero. ठीक है, two into annual requirement into ordering cost per order upon carrying cost per unit per annum. वो कैसे आई, पाँच सौ का बीस परसेंट। ओके यस, चलो इसी हिसाब से क्वेश्चन नंबर एट तुम्हारा होमवर्क जाएगा।
देखो ईओक्यू निकालना है, नंबर ऑफ ऑर्डर्स निकालना है। नंबर ऑफ ऑर्डर आप तुमको समझ में आ गया है, annual requirement divided by EOQ। Ordering cost निकालना है, कैरिंग कॉस्ट निकालना है, टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री निकालना है। टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री कैसे निकलेगा? Cost of material plus ordering cost plus carrying cost करने से निकलेगा, ठीक। यस भैया, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। बोल रहे हैं Z company, Z company supply कर रही है plastic crockery to fast food restaurant in metropolitan city. One of its product is a special bowl disposable after initial use for serving soups to its customer. Bowls are sold in a pack of 10 piece at a price of 50 per pack. Okay, तो एक पैक में बिकता है वो और एक पैक के अंदर 10 पीस रहता है और हर पैक का कॉस्ट है पचास रुपए। बोल रहा है demand for plastic bowl has been forecasted at a fairly steady rate of चालीस हजार packs per year. Okay, the company purchase, the company purchase the bowl directly from the manufacturer at चालीस रुपए पर pack within a three days lead time. तो तीन दिन का लेट टाइम है। लेट टाइम का मतलब क्या होता है कि जब आप ऑर्डर प्लेस कर रहे हो और जब आपको डिलीवरी मिल रही है उसके बीच का ड्यूरेशन, ठीक है। जैसे मैं आज ऑर्डर प्लेस किया, मेरे को तीन दिन बाद डिलीवरी मिलेगी, तो तीन दिन मेरा लेट टाइम है, ठीक है। The the duration between the placement of order and the order receive. Okay, yes. The ordering and related cost is आठ रुपए per order and storage cost ten percent per annum of average inventory. बोल रहा है ईओक्यू निकाल के दिखाओ, नंबर ऑफ ऑर्डर निकाल के दिखाओ, total cost of ordering and storage for the for the year निकाल के दिखाओ और डिटरमाइन करो when should the next order be placed. तो इतने आइटम्स हमको बोल रहे हैं कराने के लिए। तो पहले तो ईओक्यू निकाल लेते हैं। इसमें देखो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं एनुअल डिमांड चालीस हजार पैकेट, ऑर्डरिंग कॉस्ट आठ रुपये पर order, carrying cost ten percent, ten percent of what, पचास रुपये पर पैक हो जाएगा, ठीक है। यस, ओके। चलो देखो ई ओ क्यू निकालते हैं सबसे पहले, two into annual requirement into ordering cost upon carrying cost, तो ये हो जाएगा 358, 357 लो इसको, पीछे राउंड ऑफ होगा, 357 packs, this is what EOQ। ठीक है, अब यहाँ पर समझना, क्वेश्चन बोल रहा है calculate number of orders needed every year. तो नंबर ऑफ ऑर्डर्स का फॉर्मूला क्या है, एनुअल रिक्वायरमेंट अपॉन EOQ। तो ये हो जाएगा annual requirement divided by EOQ, तो दैट इज 112 ऑर्डर। 112 ऑर्डर मेरे को पूरे साल में प्लेस करने पड़ेंगे, नंबर ऑफ ऑर्डर्स हो गया। Total cost of ordering and storage for the year, तो टोटल कॉस्ट बताना है for ordering purpose, for storage purpose. चलो total cost of ordering and storage, मतलब बेसिकली ओसी और सीसी बताना है बस। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट कितना हो जाएगा, number of orders into ordering cost per order plus ये हो जाएगा average inventory into carrying cost per unit per annum. 112 into 8, तो ये आ जाएगा 896 plus 357 divided by 2 into 5, ये हो जाएगा 892। ये थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है बेसिकली 893 बिकॉज ऑफ पॉइंट, पॉइंट की वजह से थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं इसको 588 लेता, सॉरी 358 लेता, इसको डिवाइडेड बाय 2 इंटू 5 करते तो अपना 895 आता। अगर EOQ हम लोग ऐसे कर लेंगे तो नंबर ऑफ ऑर्डर सेम ही आएगा, बस ये बढ़ के थोड़ा और क्लोज आ जाएगा उसके। ठीक है, तो पॉइंट की वजह से ये चीज़ हुई है, तो वो इतना इंस्टीट्यूट इग्नोर कर देते हैं। ठीक है, उनको भी पता है। ये हो जाएगा 1790 कर लो इसको, इसको भी 5 लिख लो, इसको 0 कर दो, तो ये हो गया तुम्हारा total of ordering and storage cost. इसके बाद डिटरमाइन करो when should the next order to be place. Assume करो that the company does not does maintain a safety stock and that the present inventory level is 333 packs. तो अभी का इन्वेंट्री लेवल 333 पैकेट्स है with a year of 360 working days. 360 working days के हिसाब से अभी जो है वो 333 का पैक मेंटेन है एज अ सेफ्टी स्टॉक। तो सेफ्टी स्टॉक हमारे पास 333 पड़ा है और हम लोगों का ऑर्डर प्लेस कब होता है 358 में। मतलब EOQ क्या है, एक बार में हम 358 मंगाते हैं और फिर वो 3 दिन का लेट टाइम है ना, 3 दिन तक चलता है। आ रही बात समझ में? यस। तो एक चीज तुम सब समझो, एक, एक फॉर्मूला बता रहा हूं तुम लोगों को।
Time gap between two orders is equal to 360 days, 52 weeks, 12 months divided by number of orders. Okay, तो ये तुम्हारा एक टाइम गैप का फॉर्मूला है कि तुमको टाइम गैप बताना है, वो वाला फॉर्मूला है ये, इसको नोट डाउन कर लो। ठीक है बच्चों, यस, थोड़ा सा तुमको बियर करना पड़ेगा, सर्दी से परेशान है। ठीक है भैया, हम भी परेशान हैं, कोई बात नहीं है, सर्दी का महीना है। ठीक है, तुम्हारा क्या पता तुम अभी गर्मी के महीने में वीडियो देख रहे हो या बरसात के महीने में, rainy season is going on, I don't know. ठीक है, तो चलो ये फॉर्मूला तुमको समझ में आ गया। यस, इसी पे बेस्ड है अपना नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो मतलब बात कर रहे हैं अपन कि देखो अब हम लोगों का नंबर ऑफ ऑर्डर्स रहता है 112 और हम लोग डेज के बेसिस पे बात कर रहे हैं, तो टाइम गैप बिटवीन इस क्वेश्चन में देखो, तो इस क्वेश्चन में time gap between two orders जो रहेगा वो रहेगा 360 डेज डिवाइडेड बाय 112, 360 डिवाइडेड बाय 112, तो ये हो जाएगा बेटा 32 डेज। 32 डेज कैसे आएगा ये? 360 डिवाइडेड बाय 112, 3.2 डेज, वही तो 3.2 डेज, तो बेसिकली 3 डेज ही होगा ये। ठीक है, बट इसका आंसर इतना पॉइंट पे आना तो नहीं चाहिए वैसे जेड कंपनी का। एक मिनट, एनुअल डिमांड मैंने 40,000 ही लिखा है, ऑर्डर कॉस्ट 8 रुपये लिखा है, ठीक है, कैरिंग कॉस्ट हमारा 50 रुपये का 10% है, एट अ प्राइस ऑफ बोल sir. Okay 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 बच्चों एक मिस्टेक हो गई अपने, ये देखो बोल सर सोल्ड 50 रुपये लिखा हुआ है, कॉस्ट इसकी यहाँ दी थी। Okay I am so sorry, company purchase कर रही है 40 रुपये पर पैकेट, तो यहाँ पर मैंने गलती से इसको सेलिंग प्राइस पे वैल्यू कर दिया है, but it should be valued in cost price only. तो उस हिसाब से हमारे आंसर में थोड़ा सा वेरिएशन आना चाहिए अब। तो ये हो जाएगा दस हज़ार इंटू एट इंटू टू का रूट। यस बेटा 400 आ रहा है ओ क्यू। तो ये थोड़ा थोड़ा चेंजेस हो जाएगा आंसर में। बच्चे बोल रहे हैं भैया हम तो कब से यही बोल रहे थे, बट बेटा there is a communication gap, हम दूर दूर बैठे इसलिए हम समझ नहीं पाए इसको। तो ये हो जाएगा 100 ऑर्डर्स, तो ये हो जाएगा number of orders into ordering cost plus average inventory into carrying cost per unit per annum.
तो फोर टू जा एट, आठ सौ प्लस ये भी आठ सौ, तो ये हो गया सोलह सौ, ठीक है। तो अब उस हिसाब से ये हो जाएगा three sixty divided by hundred number of orders, तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स डेज, ठीक है। तो ये थ्री पॉइंट सिक्स डेज। अब मेरे को बता रहा है क्वेश्चन कि मेरे इन्वेंट्री में थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री यूनिट्स बचे एज अ सेफ्टी स्टॉक। तो सोच के देखो, सोच के proportionate method, days this three hundred thirty three units last, कितने दिन ये चलेंगे, थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री यूनिट्स कितने दिन चलेंगे, तो सोच के देखो थ्री पॉइंट सिक्स डेज चार सौ यूनिट, चार सौ यूनिट यानी जो ई ओ क्यू है तुम्हारा, ई ओ क्यू चार सौ यूनिट, वो थ्री पॉइंट सिक्स डेज चलते हैं। ये देखो, तभी तो टाइम गैप बिटवीन दो ऑर्डर थ्री पॉइंट सिक्स डेज का है, क्योंकि हर थ्री पॉइंट सिक्स डेज में हमको एक बार और ऑर्डर मंगाना पड़ता है, हर थ्री पॉइंट सिक्स डेज में फिर चार सौ मंगाओ, फिर थ्री पॉइंट सिक्स डेज में फिर चार सौ मंगाओ, फिर थ्री पॉइंट सिक्स डेज में फिर चार सौ मंगाओ, यही कहानी चलते रहती है। तो हर थ्री पॉइंट सिक्स डेज में चार सौ यूनिट की रिक्वायरमेंट होती है, तो थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री यूनिट्स कितने दिन की रिक्वायरमेंट है, थ्री हंड्रेड, प्रोपोर्शनेट मेथड बेटा, प्रोपोर्शनेट करना चीजों को। थ्री पॉइंट सिक्स डेज अगर चार सौ का है तो थ्री थर्टी थ्री का कितना, तो देखो थ्री पॉइंट सिक्स डिवाइडेड बाय चार सौ इंटू थ्री थर्टी थ्री, तो ये आ रहा है बेटा two point nine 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 nine, तो इसको मैं थ्री डेज लिख देता हूँ। तो बेसिकली तीन दिन की रिक्वायरमेंट बची है और थ्री पॉइंट सिक्स डेज आधा दिन को क्या ही काउंट करेंगे हम लोग। तो मान के चलो कि चार सौ यूनिट्स का जो ऑर्डर मैं हर बार प्लेस करता हूँ, तीन तीन दिन के गैप में प्लेस करता हूँ, और यहाँ पर क्वेश्चन में दिया भी हुआ है, ये देखो लीड टाइम तीन दिन का, तीन दिन का लीड टाइम इसलिए दिया हुआ है। तो तीन दिन का ऑर्डर मेरे पास बचा है, तीन दिन का स्टॉक मेरे पास बचा है और तीन दिन का लीड टाइम मेरे पास बचा है। तो नेक्स्ट ऑर्डर कब प्लेस करेंगे, the company should place, should place next order immediately. Immediately place कर लेना चाहिए क्योंकि अब हमारे पास टाइम नहीं बचा है, तीन दिन का स्टॉक बचा है और तीन दिन का समय लगता है ऑर्डर को आने में। तो ये हमारा आंसर हो गया क्वेश्चन। ठीक है बच्चों, यस भैया, चलो नोट डाउन करो इसको फटाक से। अब एक हमसे गलती हो गई थी, वो हमने सुधार ली है। ठीक है भैया, गलतियां सुधारना ही हमारा काम है, जिंदगी में गलती होते रहती है और हमारा काम है हम उससे सुधारते चले। ओके, ये वाला लेक्चर थोड़ा सा छोटा होगा, रीजन बीइंग क्योंकि ये जो है वो आधा पार्ट है उस वाले लेक्चर का जो कि इसके पहले आया था। ठीक है, उसका हाफ पार्ट है ये, तो ये वाला थोड़ा तुमको छोटा देखने को मिलेगा लेक्चर। ठीक है भैया, कोई दिक्कत नहीं है, छोटा लेक्चर देख के तो हम और खुश हो जाते हैं। ओ हो हो, तो क्या आप गाना गाते हो? तारे गिन याद तेरी, नहीं भैया नहीं नहीं, हम बिल्कुल एक्साइटेड हैं एग्जाम के लिए। Okay, P Q R limited produce कर रहा है एक product which has a monthly demand of 52,000 unit, monthly, monthly demand, ठीक है। The product require a component X which is purchase at 15 रुपए पर यूनिट। तो ये जो कंपोनेंट है उस, उसको बनाने के लिए लगता है एक product. The product require a component, sorry ये जो प्रोडक्ट है उसको बनाने के लिए कंपोनेंट लगता है जिसका नाम एक्स है और वो 15 रुपए पर यूनिट के भाव से मार्केट में मिल रहा है। For every finish product 2 units of component X are required. तो हर एक यूनिट बनाने के लिए, एक यूनिट के प्रोडक्शन के लिए 2 यूनिट ऑफ रॉ मटेरियल लगता है, 2 यूनिट ऑफ रॉ मटेरियल लगता है। आ रही क्या बात समझ पे? यस। द ऑर्डरिंग कॉस्ट 350 पर ऑर्डर और कैरिंग कॉस्ट 12% पर एनम है। You are required to calculate economic order quantity for component X. तो मेरी बात समझना एक बार ध्यान से, लिखो यहाँ पर एनुअल रिक्वायरमेंट। देखो 52,000 यूनिट्स की डिमांड है, डिमांड जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट उसकी डिमांड है 52,000 पर मंथ। तो इसको अगर मैं 12 से मल्टीप्लाई करूं तो डिमांड पर ईयर आ जाएगा। यस, तो 52,000 इंटू 12 मतलब उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की डिमांड 6,24,000 है पर ईयर। अब इस एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए मेरा रॉ मटेरियल 2 यूनिट का लगता है। ईओक्यू हम किसके लिए निकाल रहे हैं? रॉ मटेरियल के निकाल रहे हैं, फिनिश प्रोडक्ट के लिए थोड़ी निकाल रहे हैं ईओक्यू। रॉ मटेरियल जो मेरे को परचेस करना है उसके लिए ईओक्यू निकाल रहा हूं। तो मेरे को रॉ मटेरियल की एनुअल रिक्वायरमेंट चाहिए, मेरे को फिनिश प्रोडक्ट की एनुअल रिक्वायरमेंट नहीं चाहिए। I want the annual requirement of raw material. तो जब भी आपको क्वेश्चन में प्रोडक्ट की डिटेल दे दे और ये बता दे कि एक प्रोडक्ट बनाने के लिए इतना रॉ मटेरियल लगता है, तो आप फटाक से रॉ मटेरियल निकाल लेना कि भाई एक प्रोडक्ट बनाने के लिए इतना रॉ मटेरियल लग रहा है तो मेरे पूरे प्रोडक्ट्स बनाने के लिए कितना रॉ मटेरियल लगेगा, क्योंकि मुझे ईओक्यू रॉ मटेरियल का निकालना है। ठीक है, तो यहां पर देखो 2 यूनिट्स ऑफ कंपोनेंट एक्स, दो यूनिट लगता है कंपोनेंट एक्स को बनाने के लिए। Every finish product 2 unit of component X is required. तो ये जो फिनिश प्रोडक्ट बनेगा, फिनिश गुड्स बनेगा, इस पर अगर मैं 2 मल्टीप्लाई करूं तो ये मेरे को मिल जाएगा रॉ मटेरियल की एनुअल रिक्वायरमेंट। तो ये आ जाएगी बेटा twelve lakh forty eight thousand, twelve lakh forty eight thousand, this is the annual requirement. अब ई ओ क्यू निकालना है, यस भैया, तो ई ओ क्यू निकालो, root over 2 into annual requirement into ordering cost 350 per order upon carrying cost which is purchase as 15 रुपए पर यूनिट, 15 इंटू 12%, तो ये हो जाएगा बेटा इंटू 2 इंटू 350।
तो ये आ रहा है 22030 यूनिट्स ईओक्यू, ठीक है। हाँ जी भैया, चलो इसको नोट करो। हाँ जी बच्चों, चलो फटाफट से नोट डाउन कर लो इसको। ईओक्यू निकल गया तुम्हारा। अब इस क्वेश्चन में कुछ और, ठीक है बच्चों, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस तुम लोगों को पता है हमारी रिकॉर्डिंग प्लेस क्या है, तो होगी ही होगी। हाँ भैया हमें सब पता है, आप हमें बताओ। चलो सेकेंड क्वेश्चन देखो, ये इस क्वेश्चन का मेन कॉन्सेप्ट है कि अगर आपको क्वेश्चन बोल रहा है कि मिनिमम लॉट साइज आप 52,000 यूनिट रखोगे, आप ईओक्यू नहीं रखोगे, आप बोल रहे हो कि मैं एक बार में 52,000 यूनिट्स मंगाऊंगा, तो कंपनी को कितना एक्स्ट्रा कॉस्ट इनकर होगा, तो उसके लिए मेरे को ईओक्यू नॉन ईओक्यू दोनों निकालना पड़ेगा। नॉन ईओक्यू क्या है 52,000 और ईओक्यू क्या है 22,030, तो इसके लिए हमको दोनों के लिए निकालना पड़ेगा। तो देखो भाई, और जो अपना कॉस्ट ऑफ मटेरियल होगा तो सेम होगा कि क्वेश्चन में कुछ भी बात नहीं किया डिस्काउंट को लेके कि नहीं मैं 52,000 मंगाऊंगा तो डिस्काउंट दूंगा ये वो, तो सीधा अपन ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट के ऊपर बात करते हैं। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट निकलेगा हमारा annual requirement divided by EOQ, of course EOQ मंगाऊंगा इस केस में, और इस केस में एनुअल रिक्वायरमेंट डिवाइडेड बाय एक बार में 52,000 यूनिट्स मंगाऊंगा ऑर्डर साइज, ठीक है, into ordering cost per order, तो ये हो जाएगा 350 से मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ रहा है मेरा twelve lakh forty eight thousand divided by two two zero three zero into three hundred and fifty, तो ये आ रहा है बेटा 19,828, ठीक है, और ये हो जाएगा twelve lakh forty eight thousand divided by fifty two thousand into साढ़े तीन सौ, तो ये आ जाएगा 8,400। तो ये मेरा हो गया ऑर्डरिंग कॉस्ट, ठीक है। इस केस में ईओक्यू है तो ईओक्यू से डिवाइड किया ऑर्डर साइज, और उस केस में क्वेश्चन बोला है 52,000 नॉन ईओक्यू पॉइंट में, तो 52,000 हमने डिवाइड किया, तो नंबर ऑफ ऑर्डर्स निकाला हमने ऐसे। कैरिंग कॉस्ट तो वो होगा average inventory divided by carrying cost per unit per annum, average inventory divided by carrying cost per unit per annum.
Sorry average inventory multiplied by carrying cost per unit per annum, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय 22030 डिवाइडेड बाय 2 इंटू 1.8, तो ये हो जाएगा 19,827, ठीक है, 52,000 डिवाइडेड बाय 2 इंटू 1.8, तो ये हो जाएगा 46,800। तो टोटल, टोटल बता दो दोनों का कितना आ रहा है, 19,827 इंटू 2, तो ये आ रहा है बेटा 39,654, और ये हो जाएगा 46,800 प्लस 8,400, तो ये हो जाएगा 55,200, ठीक है। तो the extra cost company need to incur is 39,654 minus कर दो तो पंद्रह हजार, fifteen thousand five hundred and forty six extra cost incur कर रही है कंपनी यहाँ पर। What is the minimum carrying cost the company has to incur? तो बोल रहे हैं बताओ कौन सा मिनिमम कैरिंग कॉस्ट है जो कंपनी को करना पड़ेगा। तो बेटा कॉस्ट हमेशा मिनिमम कहाँ होती है? ईओक्यू लेवल पे। क्या ये बात हमें पता है? हाँ भैया, कि ईओक्यू लेवल पे हमेशा कॉस्ट मिनिमम होती है। तो ईओक्यू लेवल पे जो कैरिंग कॉस्ट है वही तुम्हारी मिनिमम कैरिंग कॉस्ट होगी 19,827, ठीक है। ईओक्यू लेवल पे हमेशा ऑर्डरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट सबसे ज्यादा मिनिमम होती है, तो यहाँ पर यहीं पर तुम्हारी कैरिंग कॉस्ट सबसे मिनिमम आएगी, ठीक है। हाँ जी भैया, चलो ठीक है। और बेटा ये क्वेश्चन ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, ये सीए एग्जाम में भी आ चुका है, सीएमए एग्जाम में भी आ चुका है। सीएमए एग्जाम में तो अभी रिसेंटली दिसंबर 2016 अटेम्प्ट में आया था, दिसंबर 2016 अटेम्प्ट का ये क्वेश्चन है, तुम जाके क्रॉस चेक कर सकते हो। सीए एग्जाम, सीएमए एग्जाम दोनों में आ चुका है ये क्वेश्चन, इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो ये हमको पता होना चाहिए ओक्यू नॉन ईओक्यू पॉइंट पे, भले इसमें अभी तो डिस्काउंट वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, but still this is a good question, ठीक है बच्चों। तो इसको नोट डाउन कर लो और ये लेक्चर को अपन यहीं पर रख रहे हैं, छोटा रख रहे हैं क्योंकि लेक-, ये लेक्चर बेसिकली पिछले लेक्चर का कंटिन्यूएशन था, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्लास में हम लोग आगे के कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye.